नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विनय। फ्रेंड्स, इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को बताऊंगा कि अगर आप अपना यूपी स्कॉलरशिप का फ्रेंड्स रजिस्ट्रेशन नंबर भूल गए हैं तो उस रजिस्ट्रेशन नंबर को जल्दी से आप कैसे पता कर सकते हैं और अपना स्टेटस व कुछ भी रिन्यूअल लॉगिन कैसे कर सकते हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको यही बताऊँगा कि आप अपना स्कॉलरशिप का जो रजिस्ट्रेशन नंबर है उसको कैसे फॉरगेट करना है, तो उसी के ट्रिक मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कर दीजिए। तो फ्रेंड्स, आपको कुछ नहीं करना होगा। फ्रेंड्स, आपको जो स्कॉलरशिप वाली वेबसाइट है फ्रेंड्स उसको ओपन कर लेना होगा। फ्रेंड्स, स्कॉलरशिप की साइट ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको स्टूडेंट नाम का एक मिल जाएगा। फ्रेंड्स, यहाँ पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने कुछ ऐसे ऑप्शन आ जाएंगे। तो यहाँ पर आपको फ्रेंड्स फ्रेंड्स लॉगिन पर क्लिक कर देना है। फ्रेंड्स लॉगिन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपका जो भी कक्षा है वैसा टाइप का आ जाएगा। तो यहाँ से अगर आप बड़ी कक्षा में हैं, बीएससी या बीए एमए लेवल के हैं, तो यहाँ से आपको अदर देन इंटर सेलेक्ट कर लेना होगा। इस पर क्लिक करते ही फ्रेंड्स आपके सामने जो लॉगिन करने का पेज यहाँ पर मांगा जाता है कि रजिस्ट्रेशन नंबर और अपना पासवर्ड और कैप्चा डालकर लॉगिन कीजिए। तो फ्रेंड्स आपको ये नहीं करना है। फ्रेंड्स आपको यहाँ पर नीचे फॉरगेट योर पोस्ट मैट्रिक यहाँ पर एक ऑप्शन मिल रहा होगा। फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करते ही फ्रेंड्स आपके सामने देखिए दो रजिस्ट्रेशन नंबर का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर आपका एक सन 2019-21 वाला आ जाएगा और फ्रेंड्स सन 2022 वाला आ जाएगा जो अभी लेटेस्ट है। तो फ्रेंड्स अगर आप अभी वाला अपना भूल गए हैं तो जो पुराना रजिस्ट्रेशन नंबर है अगर आपके पास है तो इसका यही बेनिफिट है, आपको वो यूज कर सकते हैं। तो जब पुराना वाला आप रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ डाल देंगे उसके बाद फ्रेंड्स आपको अपना डिटेल भरने के बाद फ्रेंड्स यहाँ से जब पुनः पासवर्ड प्राप्त करें पर क्लिक करेंगे तो फ्रेंड्स जो आपका नया पासवर्ड है वो भी मिल जाएगा। फ्रेंड्स जो नवा रजिस्ट्रेशन नंबर है और पुराना जो रजिस्ट्रेशन नंबर है फ्रेंड्स आपको दोनों मिल जाएगा। तो यहाँ से आप नए रजिस्ट्रेशन नंबर को देखकर लॉगिन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। Thanks for watching friends.